आज मैं Anda Maggi बनाने का एकदम डिफरेंट अलग तरीका बताऊंगी फ्रेंड्स। इस तरीके से शायद ही आपने पहले कभी Anda Maggi बनाया होगा और ये रेसिपी आपको इतनी पसंद आएगी कि हर बार इसी तरीके से Anda Maggi बनाएंगे।
तो हेलो my lovely friends, मैं हूँ रिंकू और स्वागत है आपका मेरे चैनल apna kitchen में। तो फिर देरी किस बात की, चलिए फटाफट से मिलके बनाते हैं इस मजेदार सी रेसिपी को।
तो इस सुपर डिलीशियस रेसिपी को बनाने के लिए मैंने यहाँ पे दो छोटे वाले पैकेट आटा नूडल्स लिए हैं। आप इस रेसिपी में कोई भी ब्रांड यूज कर सकते हैं जो आपको पसंद हो, मतलब कोई भी ब्रांड का नूडल्स आप ले सकते हैं। मैं किसी पर्टिकुलर ब्रांड का नाम नहीं ले रही हूँ। और दो मैंने यहाँ पे कच्चे अंडे लिए हैं, तो दो छोटे पैकेट नूडल्स के लिए दो कच्चे अंडे एकदम परफेक्ट हैं। तो यही इसका रेशियो है। तो चलिए अभी इसे साइड में रखते हैं और फटाफट चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ। नेक्स्ट मैंने यहाँ पे देखिए एक कढ़ाई चढ़ा दिया है गैस पर और इसमें ऐड करेंगे एक कप से थोड़ा सा कम पानी, यानी कि एक तिहाई कप पानी, और पानी को पहले हल्का सा गर्म होने देंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, पानी हल्का सा गर्म हो गया है, यानी पानी में देखिए बबल्स आने शुरू हो गए हैं। तो अब हम क्या करेंगे, नूडल्स को इस तरीके से तोड़ करके इसमें ऐड कर लेंगे। तो मैं यहाँ पे दो पैकेट नूडल्स का यूज कर रही हूँ, तो दोनों ही पैकेट को हम इस तरीके से तोड़ लेंगे और इसमें ऐड कर लेंगे। गैस का फ्लेम इस टाइम मीडियम रखेंगे और मीडियम फ्लेम पर इस तरीके से इसे चलाते हुए तब तक उबालेंगे जब तक कि इसके लच्छे अलग ना हो जाए। तो हमें इसे ओवर कुक नहीं करना है और ज़्यादा कच्चा भी नहीं रखना है। तो इस तरीके से इसे बार बार चलाते हुए दो मिनट तक उबाल लेंगे, जिससे कि इसके लच्छे अलग हो जाएं और पानी भी पूरी तरह से ड्राई हो जाए। तो दो मिनट में ही ये बहुत ही अच्छे से ड्राई हो जाता है। तो दो मिनट हो गए मुझे इसे उबालते हुए और आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, इसके लच्छे खुल गए हैं, मतलब सारे लच्छे अलग हो गए हैं और पानी भी देखिए पूरी तरह से ड्राई हो गया है। तो अब हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और इसको ट्रांसफ़र कर लेंगे एक बाउल में और हल्का सा फैला देंगे जिससे कि ये थोड़ा सा ठंडा हो जाए। तो बाउल में मैं इस तरीके से इसे फैला दे रही हूँ और आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये एकदम परफेक्ट बना है, मतलब इसको ओवर कुक नहीं करना है, इतना पे ही रखना है। अब हम इसमें दोनों कच्चे अंडों को तोड़ करके इस तरीके से ऐड कर लेंगे। और अब हम इसमें ऐड करेंगे जो मैगी के पैकेट में ये टेस्ट मेकर होता है, यानी कि मैगी मसाला होता है उसे। तो दोनों ही पैकेट को इस तरीके से कैंची से पहले कट कर लेंगे और सारे मसाले को इसमें ऐड कर लेंगे। और अब हम इसमें डाल देंगे प्याज। तो मैंने एक बड़े साइज के प्याज को ऐसे छोटे छोटे टुकड़ों में काट कर लिया है। फिर इसमें ऐड करेंगे लहसुन, हरी मिर्च और फ्रेश हरा धनिया। तो मैंने तीन से चार लहसुन की कलियों को छील करके बारीक टुकड़ों में काट लिया है। चार से पाँच मैंने हरी मिर्च को भी बारीक टुकड़ों में काट लिया है और थोड़े से हरे धनिए को मैंने एकदम छोटे टुकड़ों में काट कर लिया है। बहुत ही अच्छा फ्रेशनेस और खुशबू आता है इससे। फिर इसमें ऐड करेंगे दो चम्मच बेसन, यानी कि दो बड़ा चम्मच बेसन और उसी चम्मच से एक बड़ा चम्मच चावल का आटा। साथ ही में डाल देंगे आधा चम्मच भुना कुटा जीरे का पाउडर और हाफ टी स्पून नमक। तो नमक यहाँ पे ना प्याज, बेसन, चावल का आटा और जो हम लोग एक्स्ट्रा चीज़ें डाले हैं उस हिसाब से डालना है, क्योंकि मैगी के पैकेट में जो मसाले होते हैं, जो टेस्ट मेकर होता है, उसमें नमक ऑलरेडी रहता है। तो नमक यहाँ पे ध्यान से डालें।
अब इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ऐसे हल्के हाथों से इसे मिलाएंगे जिससे कि नूडल्स ना एकदम मैसी से ना हो। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इसको मैंने अच्छे से मिला लिया है और आप देख सकते हैं बेसन हमने उतना डाला है कि बस नूडल्स का जो लेयर है उस पर अच्छे से कोटिंग हो जाए, यानी कि इसमें ज़्यादा बेसन नहीं डालना है, नहीं तो इसका टेस्ट एकदम बेसन बेसन जैसा लगने लगेगा। अब हम क्या करेंगे, नूडल्स में से थोड़ा सा इस तरीके से पोर्शन लेंगे और ऐसे दोनों हाथों के हेल्प से सेप देंगे और इस तरीके से इसे करके गरम गरम तेल में डाल करके फ्राई करेंगे। तो मैं इस रेसिपी को एकदम हेल्दी तरीके से बना रही हूँ और ये आटा नूडल्स है तो और भी ज़्यादा हेल्दी हो जाता है, इसलिए मैं इसे एकदम कम तेल में बनाऊँगी। तो मैं यहाँ पे एक पैन में एक बड़ा चम्मच तेल डाल करके गर्म कर ली हूँ और इस तरीके से देखिए तेल को स्प्रेड कर लेंगे पैन में। और अब हम इस तरीके से नूडल्स का पोर्शन लेते जाएंगे और ऐसे चिपटा करके इसमें ऐड करते जाएंगे। तो एक बार में ज़्यादा नहीं डालिएगा, नहीं तो ये चिपक जाएंगे आपस में। अब इसे हम लो फ्लेम पर दो मिनट एक तरफ से सिकने देंगे ताकि एक तरफ से ये सेट हो जाए। उसके बाद हम केयरफुली इस तरीके से इसका साइड चेंज करेंगे। तो जैसे जैसे ये पकते जाता है वैसे वैसे अंडे और बेसन की वजह से ना ये बहुत ही बढ़िया से सेट हो जाता है, यानी कि इसकी बहुत ही अच्छी बाइंडिंग हो जाती है, यानी कि ये खुलता नहीं है और बहुत ही अच्छे से एकदम अपने शेप में बना रहता है। तो यहाँ पे मैंने सभी पीसेस को पलट दिए हैं। अब हम इसे दूसरी साइड से भी दो मिनट तक लो फ्लेम पर सिकने देते हैं। तो यहाँ पे दो मिनट हो गए मुझे इसे दूसरी साइड भी सिकते हुए और आप देख सकते हैं फ्रेंड्स इसका कलर बहुत ही बढ़िया गोल्डन ब्राउन हो गया है। तो चलिए अब हम इसे निकाल लेते हैं क्योंकि इससे ज़्यादा इसको हमें फ्राई नहीं करना है, इससे ज़्यादा डार्क नहीं करना है। लो फ्लेम पर जब आप इसे फ्राई करते हैं ना तो ये बहुत ही अच्छे से अंदर तक कुक हो जाता है और बाहर से बहुत ही बढ़िया क्रिस्प बनता है। तो यहाँ पे एक बैच हमारा बहुत ही टेस्टी नूडल्स का ये जो नाश्ता है बन के रेडी हो गया। अभी इसे साइड में रखते हैं। अब इसी तरीके से मैं आपको दूसरा बैच भी बना करके दिखा देती हूँ। पैन में थोड़ा सा तेल गरम करिए, तेल को स्प्रेड कर लीजिए और नूडल्स का ये जो मिश्रण है इसमें से थोड़ा सा पोर्शन तोड़िए, यानी कि लीजिए हाथ में और ऐसे चिपटा करके पैन में ऐसे ऐड कर दीजिए। एक बार में जितना आए उतना ही डालिए, एक बार में ज़्यादा डालने की ज़रूरत नहीं है, नहीं तो ये आपस में चिपक जाएंगे। लो फ्लेम पर इसे दो मिनट एक साइड सिकने दीजिए, उसके बाद इसका साइड चेंज करिए। तो दो मिनट हो गए इसे एक साइड सिकते हुए लो फ्लेम पर। अब हम इसका साइड इस तरीके से चेंज कर देंगे। तो दो मिनट में ये बहुत ही बढ़िया से सेट हो जाते हैं, बिल्कुल भी खुलते नहीं हैं। और आप कलर देख ही सकते हैं कितना प्यारा आया है। तो कहने का मतलब ये है कि दो मिनट में ये बहुत ही बढ़िया से सिक जाता है। इसको ओवर कुक करने की ज़रूरत नहीं या फिर ज़्यादा फ्राई करने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप इसे ओवर कुक कर देंगे यानी कि ज़्यादा फ्राई कर देंगे तो इसका जो टेस्ट है ना जलने जैसा लगने लगेगा। तो इस चीज़ का ध्यान दीजिएगा। इसे लो फ्लेम पर दो मिनट एक साइड से सेक लीजिएगा, उसके बाद इसका साइड चेंज करके दूसरी साइड भी इसे लो फ्लेम पर ही दो मिनट तक सेक लीजिएगा। तो हमारा बहुत ही परफेक्ट और एकदम अमेजिंग तरीके से ये नूडल्स वाला नाश्ता बनके तैयार हो जाएगा फ्रेंड्स। बहुत अमेजिंग लगता है ये खाने में। एक बार इस रेसिपी को ट्राई करके देख लीजिएगा, आपका फेवरेट हो जाएगा ये। तो नूडल्स तो आप हर बार अलग अलग तरीके से बनाते ही होंगे, एक बार ये तरीका भी अपना कर देख लीजिए, बहुत अमेजिंग लगता है। आप इसे चाय के साथ भी खा सकते हैं या फिर जब भी आपको छोटी मोटी भूख लगे तब आप इसे फटाफट से पाँच से दस मिनट में बनाकर तैयार कर सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस लगेगा ये खाने में। अगर आपके घर में मेहमान आए हैं तब भी इस रेसिपी को बनाकर गर्मा गर्म आप चाय के साथ सर्व कर सकते हैं और खाकर वो पूछेंगे ज़रूर आपने इसे बनाया कैसे है। तो क्योंकि मैंने इसे आटा नूडल्स से बनाया है तो ये और भी ज़्यादा हेल्दी हो जाता है। तेल भी मैंने देखे ना कितना कम डाला है इसमें और मसाले तो एकदम नहीं पड़े हैं। जो टेस्ट मेकर होता है उसी मसालों से ये बहुत अमेजिंग बनकर तैयार होता है फ्रेंड्स। तो रेसिपी को ट्राई ज़रूर करिएगा, ये रेसिपी आप सभी को बहुत पसंद आएगी। तो फ्रेंड्स रेसिपी को ट्राई करें, पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में ऐसी ही बहुत ही अमेजिंग एक सुपर डुपर डिलीशियस रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye and take care.